Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 28 फरवरी 2022। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले जानकारी है प्रारंभ 2023 के बारे में। आप अपने इस कोर्स को स्टार्ट कर सकते हैं जिसमें कई सारे अच्छे इनिशिएटिव्स इन्वॉल्व हैं, जहां पर आपकी तैयारी बहुत ही कॉम्प्रहेंसिव और वेल स्ट्रीम मैनर में हो सकती है। आपकी बैच 28 ऑफ फेब से स्टार्ट हो चुकी है। कोर्सेज को एक्सेस करने के लिए आपको जाना है video dot onlyias dot in पे। जानकारी के लिए कॉल कर सकते हैं seven double zero seven nine three one nine one two पे, या फिर मेल कर सकते हैं onlyias Prarambh at the rate Gmail dot com पे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपना पहला आर्टिकल जो कि धरा an ode to Indian knowledge system के बारे में है। यहां पर मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं ओड का मतलब क्या होता है। ओड का मतलब होता है स्रोत। ये तो हो गया इसका हिंदी वर्ड, और वैसे इसका मीनिंग होता है सोर्स। धरा जो कि इंडियन नॉलेज सिस्टम का सोर्स है या फिर स्रोत है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने ऑर्गेनाइज किया इस प्रकार का पहला इवेंट सीरीज ऑफ धरा। सीरीज है ये इसमें जो कि इंडियन नॉलेज सिस्टम पर बेस्ड है। ये साइंस विज्ञान सर्वत्र पूज्यते इसी इनिशिएटिव के हिस्से के रूप में तैयार किया गया। धरा में बेसिकली होगा क्या कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, दैट्स अ फैक्ट। धरा में सीरीज ऑफ लेक्चर्स होंगे, डेमोन्स्ट्रेशंस होंगे जो एमिनेंट स्कॉलर्स लेंगे। इन सीरीज ऑफ लेक्चर्स में बताया जाएगा कि किस प्रकार से जो India के ग्रेट स्कॉलर्स रहे, मैथमेटिशियंस, साइंटिस्ट, लीडर्स, इन्होंने कैसे India की हेरिटेज उसे एस्टैब्लिश किया और उसे बढ़ावा दिया। जो लेक्चर्स होंगे उसमें एक हिस्सा मैथमेटिक्स इन India पर भी रहा, जिसने India में मैथमेटिक्स में, India ने मैथमेटिक्स में जो एजेस से, युगों से कंट्रीब्यूशन दिया है, उस चीज को हाईलाइट किया गया। मैथमेटिशियंस बहुत सारे रहे हैं जिन्होंने India की ओर से मैथमेटिक्स को कंट्रीब्यूट किया, जैसे कि सुलभ सूत्र, ये तो आज से 2800 साल पहले तैयार किया गया था 800 बीसीई में, और मैथमेटिक्स के फील्ड में ओल्डेस्ट एक्सटेंट टेक्स्ट में काउंट किया जाता है। इसमें जो पाइथागोरियन थ्योरम है, जिसे आज आप इस नाम से जानते हैं और आप ऐसा कहते हैं कि पाइथागोरस ने इसे डेवलप किया था, उसके बारे में प्रॉपर जिक्र दिया गया है इस डॉक्यूमेंट में। इसके अलावा इसमें जो कर्णी होती है उसके अप्रॉक्सीमेट जो फिगर्स हैं उनके बारे में, उनके अप्रॉक्सीमेशंस के बारे में अच्छी जानकारी है। तो ये एक एंशिएंट कंट्रीब्यूशन मैथमेटिक्स को आप कह सकते हैं। दूसरा है पिंगालाज चांद शास्त्र, ये थर्ड सेंचुरी बीसीई का एक टेक्स्ट है।
जो कॉम्बिनेटोरियल टेक्निक्स की बात करता है। कुछ चीजों का कॉम्बिनेशन बिल्ड करके कैसे आप आउटपुट अवेल कर सकते हैं। आपको पता है कि वर्तमान में स्टैटिस्टिक्स को डेवलप करने के लिए कॉम्बिनेशंस की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है, तो इसकी शुरुआत थर्ड सेंचुरी बीसीई में इस डॉक्यूमेंट के साथ हो गई थी। ब्रह्मगुप्त, जिन्होंने सिक्स ट्वेंटी एट सेंचुरी में जो अरिथमेटिक ऑपरेशंस हैं उनमें जीरो को इन्वॉल्व करके शुरू किया। भवाना लॉ पर भी उन्होंने अपनी थियरीज को दिया, जो कि क्वाड्रेटिक इंटरमिनेट इक्वेशंस की, इनडिटर्मिनेट इक्वेशंस की बात करता है। आर्यभट्ट बहुत ही फेमस मैथमेटिशियन है, इन्होंने स्क्वायर रूट और क्यूब रूट के बारे में अपने एल्गोरिदम्स को डिस्क्राइब किया। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल चेरनोबिल डिजास्टर के बारे में है। यूक्रेन और रशिया के बीच में युद्ध छिड़ा हुआ है। वेस्टर्न ब्लॉक लगभग पीछे हट गया है और सैंक्शंस पर उतर आया है। उन्होंने यूक्रेन को आगे कर दिया है और यूक्रेन अब एक वॉर फेस कर रहा है। इस वॉर के पार्ट के रूप में जो रशियन फोर्सेस हैं वो लगातार यूक्रेन में एडवांस कर रही हैं और इसी एडवांसमेंट के दौर में जो फियर्स बैटल चल रही है यूक्रेन और रशिया के बीच में, रशियन ट्रूप्स ने चेरनोबिल न्यूक्लियर प्लांट को कैप्चर कर लिया है, जो कि नदर्न यूक्रेन में लोकेटेड है। मैप में देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ये है यूक्रेन, ये पूरा रशिया का एरिया है। ये वो हिस्सा है जिसे उन्होंने अभी हाल ही में इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया और इसे सोर्स बनाया अपने अटैक का। यहां पर है कैपिटल कीव यूक्रेन की, और यहां से लगभग 100 किलोमीटर की डिस्टेंस होगी चेरनोबिल की, जो कि बेलारूस के बॉर्डर के पास में है। अभी इस हिस्से तक आ चुकी है रशियन आर्मी और इस चेरनोबिल के प्लांट को वो कैप्चर कर चुके हैं। फर्दर उनका जो एडवांसमेंट है वो तो चल ही रहा है। इन बिटवीन चेरनोबिल डिजास्टर भी न्यूज में आया। चेरनोबिल न्यूक्लियर डिजास्टर, ये जो साइट है, ये चेरनोबिल जो सिटी है उससे 16 किलोमीटर की दूरी पर लोकेटेड है। बेसिकली उस समय यूएसएसआर हुआ करता था, यूक्रेन यूएसएसआर का ही हिस्सा था। उनका प्लान था एक ऐसी सिटी को डेवलप करना जो बहुत ही ज्यादा एडवांस हो और उसे एनर्जी मिले एक न्यूक्लियर पावर प्लांट से। तो उसी एडवांस सिटी के डेवलपमेंट के पार्ट के रूप में चेरनोबिल में ये न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाया गया था इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई के लिए, जो कि यूक्रेन की कैपिटल कीव से 100 किलोमीटर की दूरी पर है। 1986 में इस पूरे न्यूक्लियर पावर प्लांट ने एक डिजास्टर दिया दुनिया को, जो कि अभी तक का वर्स्ट न्यूक्लियर डिजास्टर है। चेरनोबिल डिजास्टर एक्सीडेंट, या आप इसे एक्सीडेंट कह लीजिए, डिजास्टर कह लीजिए, वो 1986 में होता है, जो कि फ्लॉड रिएक्टर डिजाइन की वजह से था। जो रिएक्टर का डिजाइन था वो बहुत वेल प्रूफ नहीं था, जो पर्सनल्स थे वो बहुत ही इनएडिक्वेटली ट्रेंड थे। जिस व्यक्ति को जिम्मेदारी दी गई थी इसे ऑपरेट करने की, उन इंडिविजुअल की उम्र महज 26 साल थी, जो इसे लीड कर रहे थे एक सेफ्टी टेस्ट को। सेफ्टी टेस्ट के माध्यम से यह पता करने की कोशिश की जा रही थी कि क्या ये न्यूक्लियर पावर प्लांट बढ़िया काम कर रहा है, लेकिन ये सेफ्टी टेस्ट पूरी तरीके से फेल साबित हुआ और उसके बाद एक्सप्लोजन स्टार्ट हो गया।
इस एक्सप्लोजन के होते ही जो रेडिएशन था वो आसपास के एरिया में फैल गया। लगभग चौरासी लाख लोग, 8.4 मिलियन लोग इस रेडिएशन की चपेट में आए। ये चपेट, ये जो रेडिएशन था वो 400 गुना ज्यादा फियर्स था जापान के हिरोशिमा में जो एटॉम बॉम्ब फेंका गया था उसकी तुलना में। इस रेडिएशन ने आसपास के बेलारूस को भी प्रभावित किया, रशिया के साथ साथ यूरोप के अन्य हिस्से भी इस रेडिएशन की चपेट में आए। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल देवायत्नम के बारे में है। यूनियन कल्चर मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है देवायत्नम। ये एक प्रकार का कॉन्फ्रेंस रहा जो कि टेम्पल आर्किटेक्चर जो India में है उसके ऊपर ऑर्गेनाइज किया गया। कर्नाटका के हम्पी में इसे आयोजित किया जा रहा है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के तहत आता है, उन्होंने उठाई है इसे ऑर्गेनाइज करने की जिम्मेदारी। जो कॉन्फ्रेंस है वो India के टेम्पल आर्किटेक्चर की जर्नी को पोर्ट्रे करता है कि टेम्पल्स कैसे बनना शुरू होते हैं गुप्ता एरा में, उसके पहले क्या सिनेरियो था और फिर कैसे वेरियस स्टाइल्स डेवलप होती हैं, किस प्रकार से जो टेम्पल्स हैं उनका philosophical, religious, social, economic, technical, scientific, art या आर्किटेक्चरल एस्पेक्ट होता है, उसे एक्सप्लेन किया जा रहा है थ्रू दिस कॉन्फ्रेंस। इसमें जो डायलॉग है वहां पर टेम्पल्स के डेवलपमेंट और इवोल्यूशन की चर्चा की गई। उस हिस्से में यह भी बात की गई कि जो भारत में कई सारी स्टाइल्स हैं वो कैसे डेवलप हुई टेम्पल की, जैसे नागर, वेसर और द्रविड़, फर्दर कलिंगा और जो अदर टेम्पल स्टाइल्स हैं। क्या हाईलाइट्स रही इस कॉन्फ्रेंस की। हिंदू टेम्पल कॉम्बिनेशन है आर्ट और साइंस का। आपको बहुत सारे साइंटिफिक एलिमेंट्स इंडियन टेम्पल में मिल जाएंगे। इसमें शिल्प शास्त्र, वास्तुशास्त्र, ज्योमेट्री और सिमेट्री ये सब शामिल होते हैं जब टेम्पल का कंस्ट्रक्शन किया जाता था। तो कई टेम्पल्स आर्किटेक्चरल मार्वल के रूप में देखे जाते हैं। जो हम्पी में टेम्पल है उसे वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में यूनेस्को के जोड़ा जा चुका है। गवर्नमेंट ने होयसल टेम्पल जो बेलूर और सोमनाथपुर में है उनके लिए भी प्रपोजल दिया है यूनेस्को को कि वो इसे भी अपनी हेरिटेज लिस्ट में जोड़ लें। टेम्पल्स की तीन बेसिक स्टाइल्स हैं, नागर, द्रविड़ और वेसर। नागर स्टाइल आपको नॉर्थ India में प्रचलित मिलेगी, द्रविडियन सदर्न India में, और वेसर एक मिक्सचर है नागर और द्रविडियन स्टाइल का। एग्जाम्पल के तौर पे जो दशावतार टेम्पल है देवगढ़ यूपी का, इसे बनाया गया है नागर स्टाइल में, जो कि हिमालयन और विंध्यन माउंटेन्स के बीच में लोकेटेड है। इसके अलावा कैलाशनाथ, कैलाशनाथा टेम्पल कह लीजिए जो कांची में है तमिलनाडु में, इसे द्रविडियन स्टाइल में बनाया गया है। ये कृष्णा और कावेरी नदी के बीच में मिल जाएगी। पापनाथ टेम्पल कर्नाटका का ये एग्जाम्पल है वेसर स्टाइल का, जो कि हाइब्रिड होता है नागर और द्रविडियन स्टाइल का। तो तीनों ही टेम्पल स्टाइल पर मैंने आपको एक एक एग्जाम्पल्स बता दिए हैं।
बाकी इसके बारे में डिटेल्स आप आर्ट एंड कल्चर में तो पढ़ते ही हैं। हमारा next article exercise Dharma Guardian के बारे में है। ये एक ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज धामा गार्डियन 2022। ये India और जापान के बीच में कंडक्ट की गई, जो कि कर्नाटका के बेलगाम में कंडक्ट करवाया गया। Dharma Guardian annual joint military exercise है, India और जापान के बीच में 2018 से ही हो रही है। यहां पर एक इंपॉर्टेंट थीम होती है काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन। दोनों ही देशों में टेरर को हैंडल करने को लेकर यह कोऑर्डिनेशन देखा जाता है। जो एक्सरसाइज है इसमें इंटरवेंशन ड्रिल, रेड जो टेरर हाइड आउट्स होते हैं सेमी अर्बन टेरेन में, अनआर्म कॉम्बैट बिना हथियारों की लड़ाई, क्लोज क्वार्टर कॉम्बैट, इसके प्रारूप के रूप में दोनों ही देश एक कोऑर्डिनेटेड ट्रेनिंग करते हैं, प्लान बनाते हैं और उसे एग्जीक्यूट करते हैं कि थ्रेट्स को न्यूट्रलाइज किया जा सके। कुछ और भी एक्सरसाइज जो India और जापान के बीच में होती हैं, एयरफोर्स के बीच में जो होती है that is शिन्यू मैत्री, जो कि India की एयरफोर्स और Japanese air self defence force के बीच में होता है। जिमेक्स, ये India और जापान की नेवी के बीच में, और सहयोग कैजिन, ये बायलैटरल एक्सरसाइज है इंडियन कोस्ट गार्ड और जापान कोस्ट गार्ड के बीच में। हमारा next article Aegis Graham Bell award के बारे में है। Centre for development of telematics, जो कि एक premier telecom research and development centre है, ये टेलीकॉम के फील्ड में रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम करते हैं। उन्हें अभी तीन अवार्ड्स मिले हैं। ये किस फील्ड में मिले हैं अभी हम देखेंगे। ये twelfth annual Aegis Graham Bell award था। ये ट्रिब्यूट है अलेक्जेंडर ग्राहम बेल को, जिन्होंने पहली बार टेलीफोन का आविष्कार किया। टेलीफोनी में या टेलीफोनी के फादर माने जाते हैं, बहुत ही ग्रेट इनोवेटर रहे। Aegis school of business, data science and cyber security ने इनिशिएट किया इस अवार्ड को ताकि जो आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन है इनोवेटर्स का बेसिकली टेलीफोनी के फील्ड में उसमें अवार्ड किया जा सके, उसको बढ़ावा दिया जा सके। जो अवार्ड है अवार्ड है उसे India में ministry of electronics and information tech, skill India और नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर सपोर्ट करते हैं। सी डॉट को यह अवार्ड किस लिए मिला? तीन अवार्ड मिले हैं। पहला अवार्ड उनको मिला है indigenous early warning platform for disaster management and preparedness के लिए। इन्होंने एक प्रकार का अर्ली वार्निंग सिस्टम डेवलप किया है जिससे ये लोकेशन भेज सकते हैं किसी भी डिजास्टर का, वो भी वर्नाकुलर लैंग्वेज में, लोकल लैंग्वेज में, साइक्लोन, फ्लड, पैंडेमिक, ताकि लोग आसानी से इसके बारे में अवेयर हो जाएं। दूसरा सी डॉट संवाद, ये एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म है जिससे सिक्योर्ड मैसेजिंग और कॉलिंग की जा सकती है, तो इसके लिए भी इन्हें यह अवार्ड दिया गया। और तीसरा रहा C dot quarantine alert system. अगर किसी व्यक्ति को कोविड के लिए क्वारंटीन किया गया है तो एक काइंड ऑफ जियो फेंसिंग की जा सकती है, उसे जैसे वो ब्रीच करेगा अलर्ट आ जाएगा। सी डॉट की बात करते हैं, 1984 में स्टैब्लिश किया गया autonomous telecom research and development centre है। ये टेलीकॉम सेक्टर के फील्ड में रिसर्चेस को बढ़ावा देते हैं। Society की तरह रजिस्टर्ड है सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट ऑफ 1860 के तहत। ये पब्लिक फंडेड रिसर्च इंस्टीट्यूट है, सरकार इसके लिए पैसा देती है। ये department of scientific and industrial research के साथ एसोसिएटेड भी है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल नाथ द्वारा पेंटिंग के बारे में है। अभी हाल ही में एक बुक पब्लिक की गई जिसमें 60 मिनिएचर पेंटिंग्स हैं, ये उनका कलेक्शन है। ये पेंटिंग्स नाथ द्वारा पेंटिंग में काफी प्रोमिनेंट पर्सन गोलक लाल मेहता जी की है और एक ऐसे भी रहा जिसे अमित अंबालाल जी के द्वारा लिखा गया। नाथ द्वारा पेंटिंग की बात करते हैं तो ये स्कूल ऑफ आर्टिस्ट हैं जो इस प्रकार की पेंटिंग को बनाते हैं। इसे नाथ द्वारा पेंटिंग इसलिए कहा जाता है बिकॉज ये इमर्ज हुई राजस्थान के एक टाउन में, दैट इज नाथ द्वारा। इस नाथ द्वारा पेंटिंग स्टाइल को आप मेवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग का एक सबसेट बोल सकते हैं। उसी से मिलती जुलती पेंटिंग स्टाइल है। सत्रहवीं से अठारहवीं सेंचुरी में ये डेवलप हुई एक मिनिएचर पेंटिंग के रूप में। इसकी कई सारी सब स्टाइल्स भी हैं जिसमें पिछवी पेंटिंग सबसे ज्यादा पॉपुलर है। नाथ द्वारा पेंटिंग में श्रीनाथ जी को पोर्ट्रे किया जाता है जो कि भगवान श्री कृष्ण का ही प्रतिरूप माने जाते हैं। एक बहुत ही फेमस पेंटिंग इसमें बनती है जिसमें भगवान श्री कृष्ण अपनी लास्ट फिंगर से गोवर्धन पहाड़ी को उठा लेते हैं। श्रीनाथ जी भगवान श्री कृष्ण का रूप हैं और इस रूप में उन्हें सात साल के एक बालक के रूप में पोर्ट्रे किया जाता है। पिछवी पेंटिंग जो इसके सबसेट में सबसे ज्यादा पॉपुलर है, उसका मतलब यह है एक ऐसी पेंटिंग जिसे पीछे से हैंग किया जा सकता है, लटकाया जा सकता है। इसमें कई प्रकार की पेंटिंग्स बनाई जाती हैं जो कि क्लोथ और पोर्ट्रे के फॉर्म में होती हैं। तो एक आर्टिस्टिक अपील तो होती ही है, इसके अलावा भगवान श्री कृष्ण की जो स्टोरीज हैं उनको भी इन पेंटिंग्स के माध्यम से नेरेट करने की कोशिश की जाती है। उसका एक एग्जाम्पल आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल चीता के बारे में है। हमने इसके पहले एक आर्टिकल डिस्कस किया था जिसमें चर्चा की गई थी कि India में चीता एक्सटिंक्ट हो चुके हैं और इनके री इंट्रोडक्शन पर काम चल रहा है। और इसके लिए अभी हाल ही में एक टीम जो कि मध्य प्रदेश की थी, वहां के जो वाइल्ड लाइफ ऑफिशियल्स थे वो Indian forest department, wild life institute of India से बिलोंग करते थे, उन्होंने नामीबिया को विजिट किया जो कि एक अफ्रीकन कंट्री है, कि वहां से क्या चीता को भारत में री इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। उन्हें ऐसा लगता है कि किया जा सकता है, वो सेटिस्फाइड है सिचुएशंस को लेकर। हालांकि इस संबंध में एमओयू का साइन किया जाना अभी बाकी है। अगर ये री इंट्रोडक्शन सक्सेसफुल होता है तो ये दुनिया का पहला इंटरकॉन्टिनेंटल री इंट्रोडक्शन प्लान होगा चीता के लिए। कूनो पालपुर नेशनल पार्क को चूज किया गया है मध्य प्रदेश में, जहां पर फॉर द फर्स्ट टाइम इस चीता को इंट्रोड्यूस किया जाएगा। ऑल दो प्लान चल रहा है कि वैसे देखिए चीता री इंट्रोडक्शन पे तो बहुत लंबे समय से काम चल रहा है, तब से जब से भारत में एक्सटिंक्ट हुए हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने 2020 में क्लैरिफाई कर दिया कि हाँ री इंट्रोडक्शन में चैलेंजेस नहीं है। इसका साइंटिफिक नाम है एसिनोनिक्स जुबेटस। इसे चीता या हंटिंग लेपर्ड के नाम से भी पुकारा जाता है। फॉरेस्ट, फास्टेस्ट लैंड एनिमल है ये, जमीन पर दौड़ने वाला सबसे तेज एनिमल है। 30 मीटर पर सेकंड की इसकी स्पीड होती है। ये 100 से ज्यादा किलोमीटर पर आवर की speed within few second attain कर लेता है। बहुत लंबी लंबी छलांगे लगाता है। चीता ड्राई लैंड इकोसिस्टम में रहना पसंद करता है, ग्रास लैंड, स्क्रब लैंड या ओपन फॉरेस्ट। देखिए चीता तेज दौड़ने वाला जीव है, वो कभी भी घने जंगलों में नहीं रहेगा। अगर घने जंगलों में रहेगा तो वो दौड़ेगा कैसे? किसी न किसी पेड़ से टकराकर अपना मुंह फोड़ लेगा। खैर अभी तो वो India में है ही नहीं, काश वो होते और दौड़ पाते। खैर री इंट्रोडक्शन हो रहा है, उम्मीद करते हैं कि हम कुछ समय के बाद चीता को देख पाएंगे India में। ये वल्नरेबल है आईयूसीएन के रेड लिस्ट में ओवरऑल पूरी दुनिया में, और India में तो खत्म है। 1952 में ही ये एक्सटिंक्ट हो गए थे। इनके एक्सटिंक्शन का कारण सिंपली था, इनकी खाल के लिए इनको मारा जाता था और रजवाड़े इनको अपने शौक के लिए मारते थे। ये एकमात्र लार्ज मैमल है जो कि India से एक्सटिंक्ट डिक्लेयर किया गया। इसके पीछे एक्सटिंक्ट होने का एक सबसे बड़ा रीजन एंथ्रोपोजेनिक जो रीजंस हैं वो हैं, जिसमें इन्हें बहुत मैसिव स्केल पे हंट करके खत्म कर दिया गया। तो आइए रिवीजन करते हैं। रिवीजन में पहला स्टेटमेंट है एक्सरसाइज धामा गार्डियन के बारे में। India और फ्रांस के बीच की एक्सरसाइज है, गलत है। India जापान अभी तो डिस्कस किया है, भूले तो होंगे नहीं आप लोग, याद तो होगा ही। नादौरा painting Pala school of miniature painting का एक सबसेट है, गलत है ये। मेवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग का सबसेट है, तो ये वाला भी गलत हो गया। चेरनोबिल डिजास्टर जापान में हुआ था, ये भी गलत है, यूक्रेन में हुआ था, एट दैट टाइम ये यूएसएसआर हुआ करता था। दशावतार टेम्पल देवगढ़ यूपी में नागर स्टाइल में बना है, दैट्स ट्रू। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त होगा। PDF मिल जाएगी OnlyIAS के TELEGRAM Channel पे, लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या आप OnlyIAS समथिंग एल्स सर्च भी कर सकते हैं। चैनल को ज्वाइन करिएगा, PDF को डाउनलोड करिएगा और रिवीजन करना मत भूलिएगा। So that's all for now, thank you very much.